नमस्कार साथियों, Quality Education के डिजिटल मंच पर आपका फिर से स्वागत है। साथियों, आज एक बहुत इंपॉर्टेंट सेशन आपके लिए लेकर आया हूं, जिसके अंदर हम आने वाले 10 मिनट के अंदर राजस्थान के वर्तमान पदाधिकारी देखेंगे। हर परीक्षा के अंदर यहां से एक दो सवाल बनने निश्चित हैं, तो बिना समय को गवाए हुए शुरुआत करते हैं। देखो, कम समय में सटीक सवाल, राजस्थान के वर्तमान पदाधिकारी। ठीक है, देखो यहाँ पे पहला जो पदाधिकारी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ से शुरुआत करते हैं, ये रहा। बात की मुख्यमंत्री की, तो राजस्थान में वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? श्री भजनलाल शर्मा जी हैं। ये 26वें मुख्यमंत्री हैं, याद रखना। व्यक्तिगत रूप से ये 14वें हैं, याद रखना, क्योंकि कई व्यक्ति ऐसे हैं जो 2 से 3 बार भी राजस्थान के सीएम बने हैं। बात की जाए यहाँ पे देखो कुछ और अदर फैक्ट की, यहाँ पे अगर बात की जाती है प्रथम मनोनीत सीएम, तो अगर प्रथम मनोनीत की बात की जाती है तो प्रथम मनोनीत जो आपके रहेंगे वो रहेंगे हीरालाल शास्त्री। यानी प्रथम कौन थे? हीरालाल शास्त्री जी थे, याद रखना आपको। प्रथम मनोनीत कौन है? हीरालाल शास्त्री, हीरालाल शास्त्री। बात की जाए यहां से प्रथम निर्वाचित की, प्रथम निर्वाचित की, तो प्रथम निर्वाचित यहां से आपको याद रखना है टीकाराम पालीवाल। प्रथम निर्वाचित कौन है? टीकाराम पालीवाल, टीकाराम पालीवाल, याद रखना। बात की जाए उप मुख्यमंत्री की, तो श्रीमती दिया कुमारी ये छठी उप मुख्यमंत्री, याद रखना। श्री प्रेमचंद बैरवा जी ये सातवें हैं। और अगर यहां से पूछ लिया जाता है कि पांचवें कौन थे, तो पांचवें श्री सचिन पायलट, श्री सचिन पायलट जी, याद रखना। ठीक है, ये आपको याद रखना है, सचिन पायलट जी। ठीक है, अगर बात की जाए प्रथम उप मुख्यमंत्री तो टीकाराम पालीवाल। बात की जाए विधानसभा के अध्यक्ष तो ये वासुदेव देवनानी जी हैं। ठीक है, ये सोलहवीं के हैं। पंद्रहवीं के अंदर अगर आपसे पूछा जाता है पंद्रहवीं विधानसभा के, तो पंद्रहवीं विधानसभा में आपको याद रखना है सीपी जोशी। यानी पंद्रहवीं विधानसभा के अंतर्गत पूछा अगर आपसे जाता है तो कौन थे आपके? सीपी जोशी थे, याद रखना। कौन थे? सीपी जोशी थे। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। प्रथम के बारे में अगर आपसे पूछा जाता है, प्रथम, प्रथम अगर आपसे पूछा जाता है तो ये नरोत्तम लाल जोशी हो जाएंगे, नरोत्तम लाल जोशी, नरोत्तम लाल जोशी ये प्रथम है, ध्यान रखना, ये प्रथम विधानसभा अध्यक्ष है, याद रखना। बात की जाए यहाँ पे नेक्स्ट के, देखो इसमें नेक्स्ट पे अगर बात की जाए, देखो इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। प्रतिपक्ष नेता तो टीकाराम जूली है, याद रखना। सोलहवीं विधानसभा में प्रोटेम स्पीकर कालीचरण सराफ जी हैं, याद रखना। नए शिक्षा मंत्री मदन दिलावर जी हैं। और एक फैक्ट और याद रखना यहाँ पे पीछे, श्रीमती दिया कुमारी ये राजस्थान की वर्तमान वित्त मंत्री हैं।
और श्री भजनलाल शर्मा ये राजस्थान के वर्तमान गृह मंत्री, याद रखना, वर्तमान गृह मंत्री हैं, पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहां से बात की जाए राजस्थान विधानसभा के मुख्य सचेतक, तो ये जोगेश्वर गर्ग जी हैं। मुख्य सचेतक कौन है? जोगेश्वर गर्ग जी हैं। बात की जाए राजस्थान हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, तो मुख्य न्यायाधीश में कौन है? एम एम श्रीवास्तव, ये बयालीसवें क्रम के हैं, याद रखना, बयालीसवें क्रम के हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। अब यहां पे ये चार बार कार्यवाहक भी रहे, ध्यान रखना, चार बार कार्यवाहक। बात की जाए यहां पे इकतालीसवें की, तो इकतालीस में आपको याद रखना है एजी मसीहा, एजी मसीह याद रखना, ठीक है, ये आपके इकतालीसवें क्रम के हैं, याद रखना, इकतालीसवें क्रम के हैं। बात की जाए प्रथम की, तो प्रथम जो है वो कमलकांत वर्मा थी, याद याद रखना। प्रथम की अगर बात की जाती है प्रथम, तो ये कमलकांत वर्मा, ठीक है। प्रथम जो आपके राजस्थान हाईकोर्ट की मुख्य न्यायाधीश थी वो कौन थी? कमलकांत वर्मा थी, याद रखना, इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। इसी के अंदर आप नेक्स्ट पे बात करोगे, इंपॉर्टेंट है, राजस्थान के नवीनतम जो आपके मुख्य सचिव हैं वो सुधांश पंत जी हैं और ये पैंतालीसवें क्रम के हैं, याद रखना, सुधांश पंत जी जो है पैंतालीसवें क्रम के हैं। चौवालीसवें अगर आपसे पूछा जाता है कि चौवालीसवें, चौवालीसवें तो ये उषा शर्मा। अब ये याद रखना, महिला के क्रम में अगर आपसे पूछा जाता है तो महिला के क्रम में ये दूसरी है। अगर आपसे पूछा जाता है कि प्रथम इसकी जो महिला है, प्रथम महिला, इसमें प्रथम अध्यक्ष की बात करेंगे, याद रखना, सचिव की बात करेंगे। प्रथम अगर महिला की आपसे पूछा जाता है तो प्रथम जो महिला है वो कुशल सिंह है, याद रखना। प्रथम महिला कौन है? कुशल सिंह है। और अगर आपसे पूछा जाता है प्रथम, प्रथम सचिव की अगर आपसे बात की जाती है तो प्रथम जो सचिव है वो इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, श्री राधा कृष्णन, श्री राधा कृष्णन, श्री राधा कृष्णन। बात की जाए यहाँ पे महाधिवक्ता की, तो महाधिवक्ता आर के अग्रवाल है। महाधिवक्ता कौन है? आर के अग्रवाल है। और अगर प्रथम की बात की जाती है, प्रथम की बात की जाती है, इंपॉर्टेंट है, कई बार प्रथम भी हमसे पूछ लिए जाते हैं, तो प्रथम जो है वो जीसी, जीसी कासलीवाल, तो जीसी कासलीवाल ये प्रथम हो जाएंगे, याद रखना। फिर बात की जाती है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष, तो major general Alok Raj, major general Alok Raj. और प्रथम की बात की जाती है तो प्रथम यहां से आपके हो जाएंगे आर के मीणा। प्रथम कौन हो जाएंगे यहां से? आर के मीणा। आर के मीणा जो है प्रथम अध्यक्ष हैं। बात की जाती है आरपीएससी के अध्यक्ष की, तो श्री संजय कुमार श्रोत्रिय जो है ये आरपीएससी के वर्तमान अध्यक्ष हैं। प्रथम की बात की जाती है, प्रथम की बात की जाती है तो प्रथम में आपको याद रखना है एस के घोष। एस के घोष जो हैं ये आपके प्रथम अध्यक्ष हैं आरपीएससी के, याद रखना। राजस्थान के लोकायुक्त हैं, तो लोकायुक्त जो है न्यायमूर्ति श्री प्रताप कृष्ण लोहरा जी जो हैं ये आपके लोकायुक्त हैं वर्तमान में। प्रथम की बात की जाती है तो प्रथम पे आपको याद रखना है, यहाँ पे प्रथम, तो प्रथम पे आपको याद रखना है श्री आईडी दुहा जी जो हैं ये प्रथम है। बात की जाए राज्यपाल की तो राज्यपाल श्री कलराज मिश्र हैं। और प्रथम की अगर बात की जाती है प्रथम की, तो प्रथम आपको याद रखना है गुरुमुख निहाल सिंह, गुरुमुख निहाल सिंह, गुरुमुख निहाल सिंह। तो यहाँ पे इस वीडियो के अंदर राजस्थान के अंदर जितने भी आपके वर्तमान पदाधिकारी थे उनके बारे में हमने चर्चा करी। यहाँ पे अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस पे चाहिए। मैं हर एक आ, मुद्दे पर आपके लिए वीडियो लेकर आता रहूंगा। ये हर एक एग्जाम के लिए अंदर ये शॉर्ट नोट्स बहुत अच्छे काम में आने वाले हैं आपके, ठीक है। अब बात की जाए नेक्स्ट पे, देखो यहाँ पे अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे qualityeducation के टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां से आपको इस तरीके की सारी अपडेट रोजाना इसमें स्टडी मटेरियल वगैरह ये बहुत सारी एग्जाम से रिलेटेड चीजें आपको मिलती रहेंगी, तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे qualityeducation का जो मोबाइल एप्लीकेशन है उसे भी गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें आपको विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियो कोर्स, इसके अलावा ऑनलाइन लाइव रूम, क्लासरूम, इसके अलावा ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी आपको यहाँ से मिल जाएगी। अगर किसी प्रकार की कोई क्वेरी हो तो आप इन नंबर पर फोन करके अपनी जो है शंका का, हर प्रकार की शंका का समाधान ले सकते हैं, ठीक है। तो अब मुझे दे इजाजत, इस वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़िए, रिवाइज कीजिए, धन्यवाद।